Hey guys welcome back to our channel Dk pharma tutorial. Guys तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Pharmacy practice का यूनिट फिफ्थ, जिसमें हम देखेंगे drug store management and inventory controls के बारे में। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो गाइस आइए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। तो गाइस सबसे पहले हम देख लेते हैं कि drug store आखिर क्या होता है। तो drug store जो है उसको हम Pharmacy भी बोलते हैं, कम्युनिटी Pharmacy भी बोलते हैं एंड केमिस्ट। तो ये एक रिटेल शॉप होता है जहाँ पे किसी भी प्रिस्क्रिप्शन और कोई भी अदर प्रोडक्ट्स है उसको प्रोवाइड किया जाता है। तो ये है drug store का जनरल सा एक डेफिनेशंस। देन अब हम देखते हैं ऑर्गेनाइजेशन ऑफ drug store. तो जो हमारा जो drug store होता है वो सब ऑर्गेनाइजेशन होता है किसी भी हॉस्पिटल के अंदर, जहाँ पे किसी भी ड्रग प्रोडक्ट को या मटेरियल्स को वहाँ पे स्टोर करके रखा जाता है। Store should have the standard specification of material. तो जो हमारा स्टोर रहता है वहाँ पे जो भी मटेरियल्स रहता है, ठीक है, उनका एक स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशन होता है, वहाँ पे उसको स्टोर करके रखा जाता है और वो हमको जो है ड्रग प्रोक्योर कराता है on the behalf of department. तो यहाँ पे डिपार्टमेंट की ओर से हमको जो ड्रग है ये प्रोवाइड किए जाते हैं। And the the condition of storage should be proper. तो यहाँ पे जो भी हमारी ड्रग प्रोडक्ट रहेगी तो उसके लिए एक प्रॉपर स्टोरेज कंडीशन भी मेंटेन किया जाता है, ठीक है, ताकि लोगों को अच्छी क्वालिटी की जो ड्रग प्रोडक्ट है वो मिले। तो ये है organisation of drug store. And then अब हम देखते हैं इसका ऑब्जेक्टिव। तो आखिर क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं हमारे drug store को, उसको हम देख लेते हैं। And to stock all drug and accessory required in hospital. तो हॉस्पिटल में जितने भी सारे ड्रग्स हो गया और जो भी एसेसरीज वहाँ पे यूज़ किए जाते हैं, ठीक है, जो कि वहाँ पे रिक्वायर है, तो उन सबको क्या करता है ये स्टोर करके रखता है। To procure drug from the different source. तो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट सोर्स से ड्रग को भी प्रोक्योर कराना भी इनका एक मेन ऑब्जेक्टिव रहता है। And to supply drug to be consume consuming department. तो जो भी कंज्यूमिंग डिपार्टमेंट होती है उनको ड्रग सप्लाई करना। And to store the drug required in research work. तो रिसर्च वर्क में जो भी ड्रग रिक्वायर्ड होती है तो उनको भी स्टोर करना जो है drug store का ऑब्जेक्टिव होता है। एंड टू प्रिजर्व रिकॉर्ड और receipt and issue of the drug. तो जो भी ड्रग्स हो गया तो ठीक है, जो उनका रिकॉर्ड रहता है, जो उन भी उनका रिसिप्ट रहता है, तो उन सबको प्रिजर्व करके रखना भी drug store का जो है मेन ऑब्जेक्टिव रहता है। And to maintain the record and issue of drug. तो जो भी उसका रिकॉर्ड हो गया, ठीक है, और जो भी इशूज़ वगैरह रहते हैं तो उन सबको भी वो मेंटेन करके रखते हैं। And to carry out all the operation regarding the drug and economically to the save revenues. तो जो भी ड्रग से रिलेटेड मतलब उन जितने भी ऑपरेशंस वहाँ पे किए जा रहे हैं हॉस्पिटल में, ठीक है, तो उन सब चीज़ के बारे में वहाँ पे जो भी चीज़ें हो रही है तो उन सब चीज़ को क्या करता है, वो मेंटेन करता है drug store. तो गाइस ये था इसका ऑब्जेक्टिव। देन अब हम देखते हैं इसका लेआउट। तो जो भी हमारा जो drug store रहता है वो बेसिकली हॉस्पिटल में जो है वो टॉप सॉरी ग्राउंड फ्लोर में होना चाहिए, ठीक है, ताकि हर कोई वहाँ पे आसानी से जाके जो ड्रग को Purchase कर सके। देन सेकंड है इसमें the area of at least six to thousand square feet should be allocated to be medical store. तो इसका जो एरिया रहता है वो six to thousand square feet में होना चाहिए, ठीक है। तो इतना जो स्पेस जो है हमारे जो मेडिकल स्टोर के लिए वो होना चाहिए। The adequate storage facility should be there so so that the drug chemical biological is do not deteriorated by the moisture and heat. तो वहाँ पे एक एडिक्वेट फैसिलिटी होनी चाहिए हमारे जो भी ड्रग प्रोडक्ट है उसके लिए, ताकि वो भी जो हमारा जो ड्रग है, केमिकल्स है और जो भी बायोलॉजिकल सब्सटेंस है वो मॉइस्चर और हीट के थ्रू जो है वो डिटोरिएटेड ना हो, ठीक है। तो ये है इसका लेआउट। एंड अब हम देखते हैं इसके कुछ अगले पॉइंट्स भी देखते हैं इसमें। तो एक आइडियल जो हमारे जो drug store रहते हैं वहाँ पे एटलीस्ट टू एंट्रेंस होना चाहिए, ठीक है। तो एक एंट्रेंस में हम क्या करते हैं, किसी भी आर्टिकल्स को रिसीव करते हैं और जो भी दूसरे एंट्रेंस होते हैं उसमें हम किसी भी मटेरियल्स को इशू करते हैं। And generally the racks are used for the storage of material made of angle iron and having partition. तो जो भी हम रेक का यूज़ कर रहे हैं मटेरियल को स्टोर करने के लिए वो एंगल आयरन से बनाना चाहिए और उसमें पार्टीशन भी होनी चाहिए ताकि हम आसानी से उसको स्टोर करके रख सकें। The costly item are store in close bin. तो जो भी हमारी महंगी चीज़ें होती हैं, महंगी दवाई होती हैं, तो उनको हम एक क्लोज बिन में क्लोज करके रखें हैं ताकि वो ख़राब ना हो, ठीक है। तो अगर वो ख़राब हो गई तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए उसको हम एक क्लोज बिन में रखते हैं। The height of height of the depend on the height of the ceiling and should be above to second third of the height. तो जो भी हमारा रेक रहता है उसका हाइट जो लगभग uh, जो हमारा सीलिंग होता है उससे टू टू थ्री फीट जो है वो थोड़ा सा नीचे होना चाहिए, ठीक है। तो ये था इसका लेआउट। तो गाइस ये आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम देखते हैं आगे कि हमारे जो drug store में है वहाँ पे कौन कौन सी टाइप की मटेरियल जो है वो स्टोर करके रखी जाती है और उसमें मतलब कौन से टेम्परेचर पे उसको स्टोरेज कंडीशन पे उसको रखा जाता है। टाइप ऑफ मटेरियल स्टॉक। तो हमारे जो drug store में कौन कौन से टाइप के मटेरियल है जिसको स्टोर करके रखा जाता है उसको हम देखेंगे। तो सबसे पहले इसमें आता है capsule, tablet, liquid dosage form हो गया एंड इंजेक्शन। तो ये तो कंपलसरी है कि वहाँ जो भी मेडिकल स्टोर है वहाँ पे जो टैबलेट कैप्सूल हो गया, कोई भी लिक्विड डोजेस फॉर्म हो गया, जैसे सिरप वगैरह हो गया, इंजेक्शन, तो ये सारी चीज़ें तो वहाँ पे रहती ही है। And biological antibiotics in refrigerator, तो जो भी हमारा एंटीबायोटिक रहता है तो हम उसको रेफ्रिजरेटर में स्टोर करके रखते हैं। एंड जो भी नारकोटिक एंड साइको साइकोट्रॉपिक जो सब्सटेंस होती है उसको हम लॉक करके रखते हैं, ठीक है।
लॉकर में रखते हैं उनको। तो इनका जो अलग अलग जो कीज़ रहता है वो two two different different persons के पास रहती है। मतलब अलग अलग लॉकर रहेगा, ठीक है? तो अलग अलग लॉकर में इसको स्टोर करके रखते हैं। तो मतलब जब दोनों पर्सन ही रहेंगे तभी उसको हम वहाँ से निकाल सकते हैं। फोर है the poison are store in separated dose racks label as poison. तो जो भी हमारे पॉइजन्स रहेंगे उसको हम एक सेपरेट क्लोज रैक में रखते हैं ताकि उसको आस, आसानी से हम आइडेंटिफाई कर सकें कि ये पॉइजन है और उसमें हम लेबल भी कर देते हैं कि ये पॉइजन है करके। And alcoholic and alcoholic containing preparation तो यहाँ पे जो भी अल्कोहलिक कंटेनिंग प्रिपरेशन हो गया तो उनको भी यहाँ पे स्टोर करके रखा जाता है। And large bulk item on the bottom तो जैसे कि आपने देखा होगा मेडिकल स्टोर वगैरह में तो जो भी बल्क में जो टैबलेट वगैरह रहता है या कुछ भी चीज़ें रहती है तो उनको बॉटम में कार्टून्स वगैरह में आप रखे रहते हैं। तो ये था इसका type of material stocked in drug store. तो ये इतने सारे मटेरियल जो हैं जिसको स्टॉक करके रखा जाता है किसी भी drug store में। देन अब हम देखते हैं स्टोरेज कंडीशन। तो इनके लिए क्या क्या स्टोरेज कंडीशन जो है वो रिक्वायर होती है इनको स्टोर करने के लिए। तो अगर हमारा प्रोडक्ट जो है वो कोल्ड स्टोरेज वाला है, ठीक है, तो उसको हम two to eight degree Celsius के टेम्परेचर पे रखना पड़ता है। एंड कूल टेम्परेचर तो इसके लिए basically eight to twenty five degree Celsius temperature maintain करना पड़ता है। एंड कोई ऐसा ड्रग जो है इसको हमको वार्म में रखना है तो उसके लिए लगभग thirty to forty degree Celsius का टेम्परेचर जो है मेंटेन करना पड़ता है। एंड एक्सेसिव हीट तो इसमें लगभग जो फोर्टी डिग्री सेल्सियस से थोड़ा सा एबो होना चाहिए इसके लिए टेम्परेचर। तो गाइस ये था इसका स्टोरेज कंडीशन एंड टेम्परेचर। तो हमको किसी भी प्रोडक्ट को मतलब उसके स्टोरेज कंडीशन के हिसाब से अलग अलग टेम्परेचर में मेंटेन करके रखना पड़ता है। देन अब हम देखते हैं Purchase एंड इन्वेंट्री कंट्रोल्स। तो गाइस जब भी आप मार्केट से किसी भी चीज़ को ख़रीदते हो तो आप बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हो कि सबसे पहले आप देखते हो कि इसकी क्वालिटी कैसी है, आपको कितनी क्वांटिटी में वो चाहिए, उसका प्राइस क्या है, ठीक है, आप कौन से सोर्स से उसको ख़रीद रहे हो, आप किस टाइम पे ख़रीद रहे हो, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखते हो, ठीक है। तो उसी तरह से हम जो drug store में जो भी हमारा जो ड्रग प्रोडक्ट है या मटेरियल्स है जिसको स्टॉक करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे हमको जितनी रिक्वायर्ड है, जो क्वालिटी में चाहिए, जितनी प्राइस के चाहिए, तो उसके हिसाब से हम उसको Purchase करते हैं। तो इसको हम देखते हैं एक एक करके। तो सबसे पहला आता है इसमें राइट क्वालिटी, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक राइट क्वालिटी की प्रोडक्ट को सिलेक्ट करते हैं जिसको हमको Purchase करना रहता है, ठीक है। तो हम उसको सिलेक्ट करते हैं। तो इसको हम देखते हैं, the right quality means the quality which is available according to the particular mention in the term of grade, brand and trade name and physiochemical characteristics. तो गाइस जैसे कि ये है बोरो प्लस, ठीक है, जो कि दस रुपये वाला है, ठीक है। तो राइट क्वालिटी क्या बोलता है कि जैसे कि मैंने ये जो है ब्रो प्लस ख़रीदा तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि इसमें लिखा बस तो ब्रो प्लस है, लेकिन इसके अंदर कुछ और ही है, ठीक है। इसमें बिल्कुल भी क्वालिटी नहीं है, जैसे कि यहाँ पे जो है ये नीम युक्त वाला है anti fungal sorry antiseptic cream है, ठीक है, आयुर्वेदिक वाला। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि यहाँ पे सिर्फ ये लिखा ही है और इसके अंदर कुछ क्वालिटी ही नहीं है, ठीक है। तो आप इन सब चीज़ों को क्या करते हो, चेक करते हो, ठीक है, कि इसकी क्वालिटी भी सही होनी चाहिए, ठीक है। जिस, जैसे यहाँ पे लिखा गया है कि एक आयुर्वेदिक है जिसमें नीम युक्त है, तो उसमें वो चीज़ होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहाँ पे दिख बस रहा है। तो वही चीज़ इसमें बताया गया है कि जो भी वहाँ पे मेंशन है, जो भी grade, brand and trade name, ठीक है, और इसकी जो भी फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टीज़, तो वो सारी चीज़ें जो है उसमें एक्चुअल में होनी चाहिए। जैसे कि यहाँ पे बोरो प्लस लिखा है तो इसमें बोरो प्लस ही होना चाहिए, कोई अदर चीज़ नहीं होना चाहिए इसमें। एंड सेकंड आता है राइट क्वांटिटी। तो जो भी वहाँ पे drug store के लिए जो भी ड्रग जो Purchase किए जाते हैं, ठीक है, तो वो एक सही क्वांटिटी में Purchase किए जाते हैं, जितना ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग। तो जैसे कि गाइस आपने कभी अपने घर के लिए जब महीने का राशन लेने के लिए जाते हो तो आप क्या करते हो कि जो चीज़ें जो है सबसे ज़्यादा यूज़ होती है उसको थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में लेते हो, और जो चीज़ें जो है कम क्वांटिटी में यूज़ होती है उसको आप थोड़े से कम क्वांटिटी में लेते हो। जैसे कि चावल जो है वो सबसे ज़्यादा जो है यूज़ किया जाता है घर में, ठीक है, खाना बनाने के लिए, ठीक है। तो आप क्या करते हो, जो चावल जो है उसको आप एक बोरी ले लिए क्योंकि उसकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा पड़ेगी आपको। एंड जो भी अगर हमारा जो मिर्च मसाला वगैरह रहता है, धनिया वगैरह, तो उसको आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में लेते हो क्योंकि उसकी ज़रूरत कम रहती है। तो ऐसा करने से क्या होता है कि जो भी आपका जो पैसा रहता है, ठीक है, वो थोड़ा सा बच जाता है, ठीक है। क्योंकि अगर आप उस मिर्च मसाले में अगर ज़्यादा पैसा लगा दोगे, क्योंकि वो एक महीने के लिए उतना सफिशिएंट रहेगा, तो उसमें आप फालतू का अलग से और क्यों वेस्ट करोगे पैसा, ठीक है। तो इन्हीं सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए भी रखते हुए हॉस्पिटल में भी यही सब चीज़ किया जाता है कि जितनी जो ड्रग की क्वांटिटी आपको रिक्वायर्ड है, ठीक है, जितना जिसका यूज़ हो रहा है, तो उसी के अकॉर्डिंग उसको Purchase किया जाता है। ऐसा नहीं है कि वहाँ पे जो ज़रूरत नहीं है उसको भी ला लिया, फिर वो स्टॉक होके रखा है, तो उससे क्या होगा, वो ख़राब हो जाएगा, तो आपको नुकसान भी हो सकता है। तो इन सारी चीज़ों को वहाँ पे ध्यान में रखा जाता है। इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी और एनी अदर टेक्निक में भी follow in order to avoid shortage. तो हम यहाँ पे जो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी जो है उसको फॉलो करते हैं, जो भी हमारा शॉर्टेज रह शॉर्टेज होता है उसको अवॉइड करने के लिए। तो आप जो जो भी चीज़ खरीदोगे, जो भी ड्रग प्रोडक्ट खरीदो, खरीदोगे, उसको आप चीज़ों को ध्यान में रख के ख़रीदोगे कि आपको कितनी ज़रूरत है, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग अगर ज़्यादा ज़रूरत है तो ज़्यादा ही ख़रीदना पड़ेगा, अगर कम है तो कम। थर्ड आता है right price. The term right price means consistent matching with the quality of the drug. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरा जो है ये दस रुपये का बोरो प्लस है, ठीक है, तो जो इसकी क्वालिटी है, ठीक है, और इसकी जो प्राइस है वो दोनों काफ़ी मैच करे, ठीक है, क्योंकि ये दस रुपये का है तो दस रुपये में आपको क्या ही क्वालिटी मिल जाएगा, ये इतना सही रहेगा, ठीक है। लेकिन आप क्या करो, इसको सौ रुपये में ख़रीद कर ख़रीद रहे हो, आप इसी दस रुपये की चीज़ों को सौ रुपये में ख़रीद रहे हो, तो यहाँ पे इसकी क्वालिटी एंड जो प्राइस है वो मैच नहीं कर रही है, क्योंकि सौ रुपये बहुत ज़्यादा कीमत होता है और इसमें तब बहुत थोड़ा सा ही जो इसमें क्वांटिटी इसमें रहता है। तो यही है कि इसकी जो क्वालिटी है और इसकी क्वांटिटी जो है वो मैच होनी चाहिए। तो दस रुपये का है तो ये दस रुपये के अकॉर्डिंग जो है इसकी प्राइस होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि इसको सौ रुपये में हज़ार रुपये में बेच रहे हो आप, तो इसकी क्वालिटी एंड प्राइस जो है वो मैच होनी चाहिए। Then four आता है राइट सोर्स। तो आप जो भी ड्रग सब्सटेंस जो ख़रीद रहे हो अपने अपने स्टोर के लिए, ठीक है, तो ऐसा होना चाहिए कि वो आपको जो भी आपकी रिक्वायर की जो भी चीज़ें हैं उसको वो सफिशिएंट जो है वो सप्लाई कर सके, ठीक है। तो वो उसके लिए कैपेबल होना चाहिए कि आपको वो जो है अच्छे सर्विस प्रोवाइड करे। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको जो चीज़ें चाहिए वो आपको जो है वो प्रोवाइड नहीं करा पा रहा है, ठीक है, वो कैपेबल नहीं है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप इसलिए एक राइट सोर्स को सिलेक्ट करते हो कि हमको जो सारी जो ड्रग्स हैं वो सही टाइम में मिल जाए, ठीक है, और जितनी ज़रूरत की है वो सारी चीज़ें मिल जाए करके। देन इसके बाद आता है राइट टाइम। तो जो भी हमारा Purchase डिपार्टमेंट रहता है तो उनके पास एक टाइम इंफॉर्मेशन होता है किसी भी प्रोडक्ट के लिए। तो आपको कोई भी प्रोडक्ट जैसे कि कब चाहिए, ठीक है, तो उसके ज़रूरत के अकॉर्डिंग जो है उसको आप क्या करते हो वो Purchase करते हो, और जो भी हमारा जहाँ जिस सोर्स से हम उसको Purchase कर रहे हैं तो उस टाइम तक वो उसको जो है हमको भेज देनी चाहिए, हमको प्रोवाइड करानी चाहिए, नहीं तो इससे हमको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि अगर आपको राइट टाइम में जो है सर्विस नहीं मिलेगी तो कहीं ना कहीं इससे आपकी जो है आपके स्टोर पे इसका गलत इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो इसलिए आपको जो है सही टाइम में वो चीज़ें भी मिलनी चाहिए। तो इसलिए यहाँ पे टाइम का भी ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है Purchase के दौरान कि आपको सही टाइम में वो जो है आपकी जो ड्रग प्रोडक्ट है उसको आप तक पहुँचा पा रहा है कि नहीं पहुँचा पा रहा है, तो ये सारी चीज़ें। अब हम देखते हैं Purchase प्रोसीजर्स। तो इसमें कौन कौन सी प्रोसेस होती है Purchase के लिए उसको हम देखते हैं। तो सबसे पहला आता है determination of requirement, source of supply, purchase order, receipt of the acknowledgement and receipt of the drug. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमको जो भी चीज़ जो है ज़रूरत की है, ठीक है, मतलब हमको जैसे कि पैरासीटामोल ख़रीदना है तो आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या चीज़ ख़रीदनी है, तो उसकी क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, आपको कब तक चाहिए, ठीक है, ये सारी चीज़ें। एंड then second है सोर्स। तो आप कौन से सोर्स से उसको ख़रीद रहे हो, मेडिकल स्टोर से ख़रीद रहे हो, मार्केट से ख़रीद रहे हो कहीं से, या होल सेलर से ख़रीद रहे हो, वो सारी चीज़ें। एंड थर्ड आता है Purchase order. तो आप Purchase order प्रिपेयर करते हो।
और जो भी हम आपके जो सप्लायर्स है उनको वो चीज़ देते हो। फिर वो क्या करेंगे, रिसिप्ट देंगे आपको एक्नॉलेजमेंट का कि वो जो है आपकी जो भी ज़रूरत है उसको पूरी कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहा है, तो उसके लिए वो एबल है कि नहीं करके वो क्या कर देंगे, आपको वो एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट देंगे। Then receipt of drug, तो अगर वो जो है आपको ड्रग प्रोवाइड कर रहा है तो उसको क्या करेंगे वो लोग, आपको एक रिसिप्ट देंगे, ठीक है। तो उस रिसिप्ट को आप चेक करते हो तो उसके लिए एक अलग से ही पर्सन होता है जो कि इन सारी चीज़ों को रिव्यू करता है। तो वो क्या करता है, उसकी जो भी कंडीशंस रहती है, जैसे कि उसकी क्वांटिटी हो गया, एक्सपायरी डेट हो गया, ठीक है, उसके पैकिंग वगैरह, तो सारी चीज़ों को वो क्या करता है, वो चेक करता है। तो ये है इसके Purchase प्रोसीजर, जिसको हम देखते हैं अब वन बाय वन डिटेल से। तो सबसे पहले इसमें हम देखते हैं determination of requirement. The material to be purchase for the particular period are well plan for the purpose of their regular and continuous use. तो जैसे कि हमने आपको बताया कि जो भी आप मटेरियल जिसको आप Purchase कर रहे हो, ठीक है, वो आपको पहले से पता होना चाहिए कि आपको क्या चीज़ें जो है वो ख़रीदनी है। जैसे कि आपको पैरासीटामोल ख़रीदनी है तो आपको पता होना चाहिए कि पैरासीटामोल आपको ख़रीदनी है, ठीक है, और उसकी मतलब कंटिन्यूसली उसका कितना यूज़ किया जा रहा है, ठीक है, और उसका रेगुलर सप्लाई वगैरह, तो इन सब चीज़ों को भी ध्यान में रखा जाता है। तो उसके अकॉर्डिंग आप क्या करते हो, डिटरमाइन करते हो आपको क्या ख़रीदना है। Purchase requisition is the generally prepared by the departmental head. तो जो भी डिपार्टमेंटल हेड है वो इस जो भी Purchase के जो रिक्वेस्टेशन रहेगा उसको वो प्रिपेयर करते हैं। तो ये जो हमारा रिक्वेस्टेशन रहता है वो इन चीज़ों को बताता है कि आपको कौन से टाइप का मटेरियल चाहिए जो जिसको आपको Purchase करना है, टाइम ऑफ रिक्वायरमेंट तो आपको कब तक चाहिए वो चीज़ें, ठीक है, क्वांटिटी टू बी Purchase आपको कितने क्वांटिटी में चाहिए, तो ये सारी चीज़ें उसमें क्या की जाती हैं, मेंशन कराई जा मतलब की जाती है उसमें। Then second आता है इसमें source of supply. The pharmacy and therapeutic committee set a adequate standard for the purchase of quality drug. तो जो भी हमारा Pharmacy एंड थेराप्यूटिक कमेटी है तो उन्होंने क्वालिटी ड्रग को Purchase कराने के लिए एक एडिक्वेट स्टैंडर्ड जो है वो सेट किया है। तो जैसे कि अगर कोई भी आपको, आपको कोई भी ड्रग ख़रीदनी है तो आप उसको बेसिकली मेडिकल रिपोर्ट हो गया या आप किसी भी मतलब मैन्युफैक्चर से डायरेक्ट उसको या किसी भी होलसेलर से हो गया या मार्केट से भी अगर इमरजेंसी केस है तो आप मार्केट से भी उसको Purchase करा सकते हो, या आप डायरेक्टली जो भी जो भी टेंडर्स लेते हैं तो उनको इनवाइट करके भी उसको आप Purchase करा सकते हो। तो यहाँ पे हमने जो आपको बताया यहाँ पे इसको लिख दिया है, आप मेडिकल स्टोर रिपोर्ट से डायरेक्टली Purchase कर सकते हो, ठीक है। एंड जो भी डायरेक्टरेट रहता है जनरल सप्लाईज एंड डिस्पोजल, तो वहाँ से इसको आप Purchase करा सकते हो। डायरेक्टली आप होलसेलर या मैन्युफैक्चर से Purchase करा सकते हो, या जो भी टेंडर्स लेने वाला रहते हैं तो उनको भी इनवाइट करके आप Purchase करा सकते हो, और किसी भी लोकल मार्केट से भी इसको आप अगर इमरजेंसी के केस है तो उसको आप Purchase करा सकते हो। Then third आता है इसमें purchase order.
After selecting the supplier the chief pharmacist or any other suitable authority prepare a purchase order giving detail description of specification, packing and price and quality needed to be each. ठीक, तो सबसे पहले आप क्या करते हो, जब आपने एक सोर्स सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, आप सोर्स सिलेक्ट करने के बाद क्या करते हैं, जो भी चीफ फार्मासिस्ट रहता है या कोई भी सुटेबल जो पर्सन रहते हैं अथॉरिटी के, वो एक purchase order प्रिपेयर करते हैं जिसमें उनको जो भी चीज़ें चाहिए उनका एक डिटेल डिस्क्रिप्शन जो है वहाँ पे वो मेंशन करते हैं। जैसे कि उसकी प्राइस क्या रहनी चाहिए, आपको कौन सी ड्रग चाहिए, उसकी क्वांटिटी कितनी चाहिए, कब तक चाहिए आपको, तो वो सारी चीज़ें जो है उसमें मेंशन की जाती है, ठीक है। This purchase order is in written form, तो ये एक रिटन फॉर्म में रहता है और it is the evidence of the contract between the buyer and the supplier. तो ये जो है एक कॉन्ट्रैक्ट रहता, मतलब जो भी कॉन्ट्रैक्ट हुआ रहता है बायर एंड सप्लायर के बीच, तो ये एक इसका एविडेंस रहता है, ठीक। Number of purchase order copy vary from the hospital to hospital. तो यहाँ पे जो भी आप purchase order कर रहे हो तो उसका जो है कॉपी आपको सबमिट करना पड़ता है डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट, तो वो अलग अलग हॉस्पिटल के अकॉर्डिंग जो है वो अलग अलग रहता है। तो इसकी एक कॉपी जो है वो आपको जो सप्लायर को देनी होती है, एक कॉपी जो है अकाउंट सेक्शन में जमा करना रहता है, एक कॉपी जो है Purchase डिपार्टमेंट को देनी रहती है और एक कॉपी जो है वो डिपार्टमेंट को देनी रहती है और इसका फिफ्थ सिक्स कॉपी जो है वो रिसीविंग डिपार्टमेंट को देनी पड़ती है और इसका जो सेवन कॉपी रहता है उसको हम एज अ हिस्ट्री कॉपी जो है वो रखते हैं। तो ये जो है सेवन कॉपी जो है यहाँ पे हमको ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है। Then अब हम देखते हैं चौथा, receipt of the acknowledgement. After placing the order supplier by the sending a copy of purchase order, the supplier in terms of turns send acknowledgement of the order saying that he will be able to supply the goods. तो जैसे ही क्या होगा कि उनको हम एक purchase order देंगे, ठीक है, हमारे जो सप्लायर हैं उनको purchase order देंगे, फिर उनको वो purchase order मिलेगा, फिर वो क्या करेंगे, हमको रिप्लाई करेंगे, ठीक है। हमारे जो भी एक्नॉलेजमेंट रहेगा उसको वो मतलब जो भी हमारा ऑर्डर रहेगा उसको वो स्वीकार कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद हमको वो एक रिस्पॉन्स वो करेंगे जिसमें वो बोलेंगे कि वो आपकी जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है, ठीक है, जो कि आपने मेंशन किया था आपके purchase order में, तो वो जो है वो एबल हैं उस गुड को सप्लाई करने के लिए। तो इसके लिए आपको क्या करेंगे, एक एक्नॉलेजमेंट जो है वो सेंड करते हैं। Then last आता है इसमें रिसिप्ट ऑफ द ड्रग. तो जब आपको वो क्या करेंगे इसके बाद, अगर वो सप्लाई कर रहे हैं प्रोडक्ट को तो वो आपको एक रिसिप्ट देंगे ड्रग का कि वो कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो आपको भेज रहे हैं और आपने कौन कौन सी चीज़ें जो हैं उनसे मंगाई थी, ठीक है। तो उसके बाद फिर क्या होगा कि जो भी आपको वो रिसिप्ट देंगे, फिर उस रिसिप्ट को जो आप एक पर्सन को दे, देंगे जो कि वहाँ पे उसके लिए एलोकेट किया जाता है। तो जो भी हमारा जो ड्रग प्रोडक्ट है वो सप्लायर से जो मैन्युफैक्चर से जो हॉस्पिटल में आई हैं, drug store में आई हैं, तो वो उनको जो है एक पर्सन जो है प्रॉपरली जो है चेक करता है, जिसके लिए उसको असाइन किया गया था, ठीक है। तो जो भी पर्सन रहेगा वो वही पर्सन रहना चाहिए, ठीक है। तो वो पर्सन जो है उसको क्या करेगा, अच्छे से रिव्यू करेगा, ठीक है। उसके एक्सपायरी डेट को चेक करता है, उसके डिस्क्रिप्शन को चेक करता है, उसकी क्वांटिटी को, बैच नंबर को, तो वो सारी चीज़ें जो है उसको वो चेक करता है। तो वो पर्सन भी जो है वो सेम होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है इसके इसके अंतर्गत आती है। तो गाइस ये था इसका प्रोसीजर। तो गाइस ये आपको वीडियो जो है, ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ, आ गया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, एंड इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you.